Very very good morning to every one of you. Welcome to StudyIQ. मेरा नाम है अमित कुमार। मैं आप लोगों के लिए कोर्स लेकर आया हूं internal security के ऊपर। internal security आज सारे के सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का एक बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा बन गया है। This is an introduction to the internal security. इस पे हम internal security के जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण मेजर मेजर जो सिलेबस के टॉपिक्स हैं हम उन सबको डिस्कस करेंगे। टेररिज्म के बारे में डिस्कस करेंगे, हमारी जो सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेज हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे, internal security के डॉक्ट्रिन के बारे में डिस्कस करेंगे। इस क्लास के द्वारा मैं आपको देता हूं introduction to the internal security. Internal security की आज का जो एजेंडा होगा, हम पढ़ेंगे कि internal security और एक्सटर्नल security में आखिर फर्क क्या होता है। internal security और एक्सटर्नल security के अंदर डिफरेंस जानने के बाद हम इस बारे में डिस्कस करेंगे कि internal security में जो जो थ्रेट्स होते हैं वो किस प्रकार से क्लासिफाइड है, कितने प्रकार के थ्रेट्स भारत की आंतरिक सुरक्षा पर हैं। साथ ही साथ internal security के एट्रीब्यूट्स क्या होते हैं, यानी कि क्या उसके जो मेन एडजेक्टिव पॉइंट है, what actually defines internal security, this will be discussed. साथ ही साथ हमारे भारत की जो आंतरिक सुरक्षा है उसके मेजर चैलेंजेस क्या-क्या हैं, इन सब के बारे में डिस्कशन होगा। साथ इसके बाद हम बात करेंगे factors responsible for internal security problem, यानी कि हमारे भारत में जो आंतरिक सुरक्षा की जो जो प्रॉब्लम है उसमें कौन-कौन से फैक्टर्स इन्वॉल्व हैं। चाइना का जो रोल है, नक्सलिज्म का, जम्मू एंड कश्मीर मिलिटेंसी का, नॉर्थ ईस्ट एक्सट्रीमिज्म का, पाकिस्तान के जो बेसिकली फैक्टर इन्वॉल्व हैं, we will be discussing all of them. उसके बाद किसी भी देश का और मोर इंपॉर्टेंटली भारत का internal security डॉक्ट्रिन किन चीजों के ऊपर बेस्ड होना चाहिए, क्या-क्या उसके अंदर एट्रीब्यूट्स होने चाहिए, क्या-क्या उनके अंदर फैक्टर्स होने चाहिए, we will be discussing them at details. And then internal security और एक्सटर्नल security दोनों की दोनों इंटरकनेक्टेड चीजें हैं, बिल्कुल कंप्लीटली वाटर टाइट कंपार्टमेंट में इनको डिफरेंशिएट नहीं किया जा सकता। So we will also discuss certain aspects of the external security of India. Without much delay let's begin the topic. We will start with the definition of the internal security. Internal security आखिर होती क्या है, आंतरिक सुरक्षा की डेफिनेशन क्या है। आंतरिक सुरक्षा अगर बहुत ही सरल शब्दों में समझा जाए तो किसी भी देश की जो टेरिटरी होती है उस टेरिटरी के अंदर लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना और पीस को मेंटेन करना, इस चीज को आंतरिक सुरक्षा कहा जाता है। मतलब कि internal security is the security of a country within its borders. जैसे कि आप इस समय भारत का नक्शा देख सकते हैं, भारत का बॉर्डर आप अच्छी तरह से पहचानते हैं, सारे के सारे स्टेट्स भी आप मेंशन कर सकते हैं। हमारा जो बॉर्डर है पूरे के पूरे उत्तरी तरफ से देखा जाए तो लैंड से कनेक्टेड है, यानी कि दूसरे किसी दूसरे लैंड, दूसरे देश की लैंड से कनेक्टेड है, और हमारा दक्षिण का पूरा का पूरा वो जो बॉर्डर है वो बेसिकली समुद्र से कनेक्टेड है, एक कोस्टल एरिया उसके अंदर। इन दोनों लैंड बॉर्डर्स और कोस्टल एरियाज के अंदर की जो सिक्योरिटी होती है उसको internal security कहा जाता है।
इन भारत की टेरिटरी के अंदर जो पीस को मेंटेन करना और उसके अंदर जो सेल्फ गवर्निंग टेरिटरीज हैं उनके अंदर नेशनल लॉ को अपहोल्ड करना और पूरे के पूरे देश को जो एक्सटर्नल थ्रेट्स होते हैं या अंदर से कोई खुद थ्रेट आता है उसके अगेंस्ट डिफेंड करने को आंतरिक सुरक्षा का नाम दिया जाता है। internal security की जो मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो होती है पुलिस पर और पैरामिलिट्री फोर्सेस पर। बट अगर जरूरत पड़े तो इमरजेंसी में स्वयं मिलिट्री या आर्मी भी बेसिकली उसके अंदर इंटरवीन कर सकती है। याद रखिएगा कि जब मैं मिलिट्री कहता हूं तो मिलिट्री, नेवी और एयरफोर्स ये तीनों के तीनों उसके अंदर इंक्लूडेड है। पैरामिलिट्री फोर्सेस से आप क्या समझते हैं? पैरामिलिट्री फोर्सेस यानी कि central armed police forces. Central armed police forces Bharat में तीन प्रकार की हैं, जैसे कि सीआईएसएफ हो गई, इंडियन तिब्बतियन बॉर्डर फोर्स हो गई, असम राइफल्स हो गई, सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्सेस हो गई। इस प्रकार से टोटल भारत के अंदर जो सेंट्रल पुलिस फोर्सेस हैं वो हैं टोटल सात। We will be discussing them at, at, at length in a different lecture. आने वाले लेक्चर्स में ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सिलेबस का एक टॉपिक है जब हम सारी की सारी सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस के बारे में डिस्कस करेंगे। रिमेंबर that कि there are total seven central armed police forces in India. ठीक है, internal security को कंप्लीटली अंडरस्टैंड करने के लिए हमें उसे डिफरेंशिएट करना पड़ेगा एक्सटर्नल सिक्योरिटी के साथ कि एक्सटर्नल सिक्योरिटी और internal security में क्या फर्क आता है। सो let us सी कि दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है। internal security और एक्सटर्नल सिक्योरिटी। internal security जैसे पहले से ही डिफाइन कर दिया गया है कि विद इन the territory, किसी भी देश की जो टेरिटरी होती है, जो फिजिकल टेरिटरी होती है, उसके अंदर जो सिक्योरिटी, उसके अंदर जो पीस एंड ऑर्डर को मेंटेन करना होता है, उस चीज को internal security कहा जाता है। इसके पैरेलल में अगर हम देखें तो एक्सटर्नल सिक्योरिटी वो होता है जो कि एक्सटर्नल एग्रेशन से, एक्सटर्नल एग्रेशन जैसे कि आप अगर भारत के केस में देखें तो कई बार पाकिस्तान हमारे ऊपर बॉर्डर पर अटैक कर सकता है या चीन कुछ आक्रामक रूप ले सकता है, तो वो जो एक्सटर्नल एग्रेशन है that is the part of the external security, यानी कि बाहर का जो कोई और दूसरा जो देश है, देश की टेरिटरी के बाहर से अगर कोई थ्रेट आता है तो उसको एक्सटर्नल सिक्योरिटी काउंट किया जाएगा। internal security अपने आप को कंसर्न करती है सॉवरेनिटी विद इन टेरिटरी के साथ, यानी कि टेरिटरी के अंदर अंदर एक देश की सॉवरेनिटी को मेंटेन करने का जो प्रोसेस है वो आंतरिक सुरक्षा संभालती है। एक्सटर्नल सिक्योरिटी एक्सटर्नल सिक्योरिटी यानी दो देशों के बीच में जो सॉवरेनिटी होती है उससे संबंधित है। internal security बेसिकली हमेशा परव्यू रहता है पुलिस का, पुलिस फोर्सेस और सीएपीएफ यानी कि central armed police forces, BSF हो गई, सीआईएसएफ हो गई, सीएपीएफ हो गई, Assam rifles, Indian Tibetan border forces, यानी कि जो सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस है और पुलिस फोर्सेस जो होती हैं जिसमें इंडियन पुलिस सर्विसेज इंक्लूडेड हैं, उनका परव्यू होता है internal security को मेंटेन करना। वहां पर external security is the sole responsibility of army, army, navy and air force, ये तीनों को आप इकट्ठे कर इकट्ठे बेसिकली कंसीडर कीजिएगा। internal security को जो मंत्रालय हैंडल करता है उसको कहा जाता है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स, यानी कि इस समय श्री अमित शाह जो कि हमारे गृह मंत्री हैं वो रिस्पॉन्सिबल है भारत की internal security मेंटेन करने के लिए। उसी प्रकार से ministry of defence external security के लिए रिस्पॉन्सिबल रहती है। श्री राजनाथ सिंह जी इस समय यूनियन मिनिस्टर है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के, यानी कि वो भारत की एक्सटर्नल सुरक्षा, बाहर के external aggression, ministry of defence यानी देश के डिफेंस के लिए रिस्पॉन्सिबल है। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स को याद रखना कि कई जगहों पर आप पढ़ेंगे तो इसको मिनिस्ट्री ऑफ होमलैंड अफेयर्स भी कहा जाता है या मिनिस्ट्री ऑफ इंटरनल अफेयर्स भी कई दूसरे देशों में कहा जाता है, बट वो दोनों ही चीजें सेम होती है। बेसिकली वो मंत्रालय जो कि भारत के या किसी भी और दूसरे देश की आंतरिक सुरक्षा से संबंधित रखता है। अगर अंदर कोई डिस्टर्बेंसेज आ जाए, रायट्स कोई आ जाते हैं, कोई टेररिस्ट एक्टिविटी अंदर हो जाती है देश के अंदर, उन चीजों को जो हैंडल करता है उसको कहा जाता है गृह मंत्रालय। आगे बढ़ते हैं हम इसी चीज को डिस्कशन करने के लिए डिटेल में। internal security को समझने के लिए हमें यह जानना जरूरी है कि आखिर किस प्रकार के थ्रेट होते हैं internal security पर। अब चाणक्य, चाणक्य ने अर्थशास्त्र में, में लिखा है कि किसी भी देश को या नेशन को या सिटी स्टेट को टोटल चार प्रकार के थ्रेट हो सकते हैं। नंबर वन, इंटरनल, यानी कि उस देश के अंदर से ही उठने वाला कोई थ्रेट। अब हम इस पे केस के एग्जाम्पल पे लिख सकते हैं कि जैसे नक्सलिज्म, नक्सलिज्म या लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म जिसे कहा जाता है, वो भारत के अंदर की एक थ्रेट है, इंटरनल ही है और भारत की internal security को थ्रेट है। उसी प्रकार से internal security को एक एक्सटर्नल थ्रेट भी हो सकता है, जैसे कि अगर पाकिस्तान भारत पर कुछ आक्रामक रूप थोड़ा ले लेता है और युद्ध छेड़ देता है तो उससे भारत की आंतरिक सुरक्षा पर भी खतरा बन सकता है। तो ये दूसरा एग्जाम्पल हो गया एक external threat to internal security. इन्हीं चीजों के परम्यूटेशन और कंप्यूटेशन में देखा जा सकता है कुछ internally aided external threat. Internally aided external threat मतलब कि देश के भीतर से ही कुछ ऐसे नॉन स्टेट एक्टर्स जो कि एक्सटर्नल थ्रेट को सपोर्ट करते हैं और एक्सटर्नल थ्रेट को भारत की सुरक्षा के अगेंस्ट प्रवोक करते हैं। एंड साइमल्टेनियसली जो हम फोर्थ ऑप्शन देखते हैं वो है एक्सटर्नली एडेड इंटरनल थ्रेट, यानी कि थ्रेट जो है वो देश की फिजिकल टेरिटरी के अंदर लोकेटेड है, परंतु उसको जो सपोर्ट है वो बेसिकली कहीं बाहर से मिल रहा है। एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम देखें तो जम्मू एंड कश्मीर में जो मिलिटेंसी है, जम्मू एंड कश्मीर की जो मिलिटेंसी है वो फिजिकली भारत के बॉर्डर के अंदर है, यानी कि भारत की एक इस समय तो यूनियन टेरिटरी है जम्मू एंड कश्मीर की, तो उस पर जो मिलिटेंसी है वो भारत की internal security का मुद्दा है, परंतु उसको जो सपोर्ट है वो पाकिस्तान की आर्मी और आईएसआई बाहर से देती है, यानी कि it's an externally aided internal threat. इस क्लासिफिकेशन को ध्यान रखिएगा, कभी भी मेंस में या कोई भी आप आंसर जब लिखेंगे फाइन ग्रेड उसमें लेवल टू में कोई भी जब मेंस के आंसर ऐसे टाइप आंसर में, तो ये क्लासिफिकेशन ऑफ थ्रेट मेंशन करना जरूरी होगा जब भी आप internal security को डिस्क्राइब करेंगे। internal security को डिस्क्राइब करने के साथ साथ ये अंडरस्टैंड करना बहुत ज्यादा जरूरी है कि internal security कितनी इंपॉर्टेंट है। भारत कई सारे देशों से घिरा हुआ है, मतलब नेबरिंग कंट्रीज हैं हमारे, पाकिस्तान है, बांग्लादेश है, श्रीलंका है, नेपाल है, म्यांमार है। वो सारे के सारे देश, उनके अंदर जो भी चीज़ें होती हैं, उनके अंदर जो भी डिस्टर्बेंसेज होती हैं या उनके अंदर कोई भी और डेवलपमेंट होती है, उससे भारत की internal security डायरेक्टली या इनडायरेक्टली कनेक्टेड होती है। internal security की जो इंपॉर्टेंस है वो इस बात से बिल्कुल क्लियर हो जाती है कि पिछले 75 सालों में, यानी कि वर्ल्ड वॉर टू के बाद अभी तक पूरे के पूरे विश्व में उनतालीस, थर्टी नाइन से ज्यादा स्टेट्स डिसइंटीग्रेट हो चुके हैं। डिसइंटीग्रेशन में इन 39 स्टेट्स में से सिर्फ पांच, ओनली फाइव, सिर्फ पांच स्टेट्स वो थे जो कि सिर्फ एक्सटर्नल अग्रेशन की वजह से डिसइंटीग्रेट हुए थे। यानी कि 34 से भी ज्यादा, मोर देन 34 स्टेट्स सिर्फ और सिर्फ internal security के कंसर्न्स की वजह से डिसइंटीग्रेट हो गए थे, जो उनका कॉमन फैक्टर था। यानी कि सिविल वॉर की वजह से, सेक्सेशनिस्ट मूवमेंट की वजह से, सेपरेटिस्ट मूवमेंट्स की वजह से more than 34 countries out of 39 disintegrated solely due to that, जिसमें हमेशा कॉमन प्रॉब्लम देखी गई कि internal security को ढंग से हैंडल नहीं किया गया या उनको अच्छी तरीके से मेंटेन नहीं किया गया, लॉ एंड पीस मेंटेन नहीं हो पाया सिविल सोसाइटी में, एंड सिचुएशन इतनी खराब हो गई कि देश को इंटीग्रेट, डिसइंटीग्रेट होना पड़ा। ये चीज हमें बताती है कि internal security क्यों इतना महत्वपूर्ण मुद्दा है और क्यों हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में एक इंपॉर्टेंट फोकस दिया जा रहा है internal security के ऊपर। internal security के एट्रीब्यूट्स अगर आप पढ़ेंगे तो आपको अंडरस्टैंड होगा कि आखिर internal security होती क्या है। This will give you a much more clear definition about the internal security. Internal security का सबसे मेन जो मकसद होता है, मेन उद्देश्य जो होता है, वो होता है टेरिटोरियल इंटीग्रिटी और इंटरनल सॉवरेनिटी को मेंटेन करना। यानी कि टेरिटोरियल इंटीग्रिटी का मतलब क्या हुआ कि जो भारत की फिजिकल टेरिटरी है उसको कोई दूसरा देश इलीगली अपने कब्जे में ना कर ले, उस पर बिना भारत की परमिशन के वो एंटर ना कर जाए, उस जमीन को इलीगली हड़पा हड़प ना ले। ये टेरिटोरियल इंटीग्रिटी और भारत की इंटरनल सॉवरेनिटी को मेंटेन करना internal security, आंतरिक सुरक्षा का सबसे पहला और मेन मकसद है। इंटरनल सॉवरेनिटी से क्या समझते हैं? जब भारत का संवैधानिक और लॉ एंड ऑर्डर भारत के अंदर ही अगर ब्रेकडाउन हो जाए तो उसको कहा जाएगा कि इंटरनल सॉवरेनिटी ब्रेकडाउन हो गई। यानी कि इंटरनल सॉवरेनिटी को मेंटेन करने का मतलब यह है कि हर जगह देश में जो लॉ है, जो कॉन्स्टिट्यूशन है, उसको अपहोल्ड किया जाए और उसके अकॉर्डिंग ही सरकार भी चले, गवर्नेंस भी हो। दूसरा, डोमेस्टिक पीस को मेंटेन करना। देश के अंदर जो अलग-अलग समुदाय हैं, अलग-अलग स्टेट्स हैं, अलग-अलग लोग हैं, उनके बीच में एक शांति का समूह बना रहे, एक शांति का समुदाय बना रहे, एक शांति का वातावरण बना रहे। ये हमारा दूसरा मकसद होता है internal security का। Prevalence and law and order, again domestic peace और लॉ एंड ऑर्डर को प्रेवलेंस, ये दोनों एक दूसरे से कनेक्टेड हैं।
जब लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन रहेगा तो डोमेस्टिक पीस भी मेंटेन रहेगी। Rule of law and equality before law, Bharat के संविधान के अनुच्छेद नंबर 14 में ये सबसे पहले हमारा सबसे पहला मौलिक अधिकार यानी the first fundamental right that the constitution mentions is the rule of law and equality before the law. यानी कि भारत का जो कानून है, भारत की धरती का जो कानून है, वो सबको इक्वली प्रोटेक्ट करता है इररिस्पेक्टिव ऑफ their status. इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो प्रधानमंत्री है या वो पीएम है, कानून सबके लिए समान होता है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो केरला से है या वो बेसिकली बिहार से है या वो मध्य प्रदेश से है, ना स्टेट से, ना उसके सेक्स से, ना जेंडर से, ना कास्ट से, ना उनके स्टेटस से, ना उनकी जॉब से, कानून किसी भी चीज़ में डिफ्रेंशिएट नहीं करता। तो rule of law and equality before the law को मेंटेन करना internal security का सबसे महत्वपूर्ण मकसद होता है। इसके साथ ही साथ इसमें यह भी मान सकते हैं कि internal security का कहने का मतलब है कि absence of fear from the feared implying individual freedom of people, यानी कि लोगों को इस बारे में डर ना लगे कि हमें किसी भी प्रकार का कोई भी खतरा हो। आदमी या भारत देश का कोई भी नागरिक हो, वो एक फ्री फ्रीडम यानी एक सुरक्षित अपने आप को महसूस करे, ये internal security का मेन मकसद होता है। जैसा कि मैंने बताया कि internal security ministry of home affairs यानी कि गृह मंत्रालय मेंटेन करता है, यानी कि ये सारे के सारे जो मैंडेट हैं, जो पर्पस है, गृह मंत्रालय का मैंडेट है और गृह मंत्रालय का पर्पस है। टेरिटोरियल इंटीग्रिटी और इंटरनल सॉवरेनिटी मेंटेन करना, डोमेस्टिक पीस और prevalence of law and order maintain करना, rule of law and equality before law, ये हमारे देश में चलता रहे, इस चीज को बढ़ावा देना, और किसी भी भारत के नागरिक को किसी भी प्रकार का डर ना हो अपनी सुरक्षा के बारे में, ये होती है internal security के एट्रीब्यूट्स। इनको याद कर लीजिएगा, इनको नोट्स में लिख लीजिएगा, क्योंकि ये बहुत ही काम आएंगे आपके आंसर राइटिंग के द्वारा। This will also clear an important concept कि आखिर internal security, आंतरिक सुरक्षा जब किसी देश के बारे में बात होती है तो आखिर वो किस डायरेक्शन में बात हो रही है। This will give you a lot of idea to write an essay also. अच्छा, internal security के बारे में अगर हम बात करें तो सबसे महत्वपूर्ण जो बात है वो ये है कि भारत की जो आंतरिक सुरक्षा है आखिर उसमें मेजर चैलेंजेस क्या है। ये वाली बात आज हम करते हैं। हम अंडरस्टैंड करते हैं कि internal security अगर इतना महत्वपूर्ण मुद्दा है तो सबसे बड़ा चैलेंज क्या आ सकता है। ये जितने भी टॉपिक इस समय आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, हम इन टॉपिक को सारे के सारे डिटेल में डिस्कशन करेंगे। याद रखिए कि ये एक इंट्रोडक्टरी क्लास है जिसमें हम आपको बता रहे हैं कि internal security किन किन मुद्दों और किन किन मसलों से रिलेटेड है। ये सारे के सारे एक एक टॉपिक हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट है जिनको डिटेल में डिस्कशन किया जाएगा। So let us go and see what is the first challenge of the internal security. The first challenge comes is the hinterland terrorism. आतंकवाद। आतंकवाद बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण चैलेंज है भारत की आंतरिक सुरक्षा पर, दोनों तरीके का, इंटरनेशनल भी डोमेस्टिक भी। कुछ आतंकवादी जो होते हैं वो सिर्फ डोमेस्टिक होते हैं, जैसे कि अगर हम इंक्लूड करें जम्मू एंड कश्मीर मिलिटेंसी पे या नॉर्थ ईस्ट, यानी कि जो हमारे पूर्वी, उत्तर पूर्वी जो राज्य हैं, मिजोरम, नागालैंड, जो सेवन सिस्टर्स के नाम से जाने जाते हैं, वहां पर कई प्रकार के एक्सट्रीमिज्म, एक्सट्रीमिस्ट जो ग्रुप्स हैं वो वहां पर एक्टिव हैं। वो जो टेररिज्म देते हैं वो भारत की आंतरिक सुरक्षा पर मेजर चैलेंजेस देते हैं। इसी को अलग से अगर देखा जाए जम्मू एंड कश्मीर मिलिटेंसी और टेररिज्म, यानी कि जम्मू एंड कश्मीर में जो आतंकवाद है उसको एक स्पेसिफिक अलग से जगह दी गई है internal security के चैलेंज में। क्यों? क्योंकि वो बहुत फोकस तरीके से पिछले तीन से चार डेकेड पर पाकिस्तान उसको सपोर्ट कर रहा है। उनकी आर्मी को, उनकी जो मेन उनका एस्टेब्लिशमेंट है, सेंट्रल एस्टेब्लिशमेंट, यानी कि आर्मी की जो एस्टेब्लिशमेंट है और उनकी जो स्टेल्थ ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो उनको अंडरग्राउंड तरीके से काफ़ी सपोर्ट करते हैं। Insurgency in north east India, उसी प्रकार से साइमल्टेनियसली हमारे भारत के जो उत्तरी पूर्वी हिस्से हैं, जहाँ पे जो सेवन सिस्टर्स देश हैं, नागालैंड, मिजोरम, आसाम, अरुणाचल प्रदेश, वहाँ पर भी चाइना और पाकिस्तान कई प्रकार की एक्सट्रीमिस्ट, एक्सट्रीमिस्ट एक्टिविटीज़ को बढ़ावा देते हैं। We will discuss that in detail कि नॉर्थ ईस्ट पर कौन-कौन से ग्रुप्स हैं जो कि इस समय एक्टिव हैं और भारत की आंतरिक सुरक्षा पर खतरा बन सकते हैं। अच्छा, इसके साथ साथ लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म, 2006 में भारत के प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने कहा था कि Naxalism is the biggest threat to India's internal security. Naxalism यानी कि left wing extremism, Naxalism is the biggest threat threat to India's internal security. ये स्टेटमेंट आपको सीधा क्वेश्चन में पूछी जा सकती है। So you can understand how important this topic is. इस चीज को अंडरस्टैंड करना कि क्यों लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म भारत के कुछ राज्यों में अभी भी एक्टिव है, उसको, उसके क्या-क्या चैलेंजेस आ रहे हैं और उसको किस प्रकार से टैकल और हैंडल किया जाएगा, ये हम डिस्कस करेंगे जब हम लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म के बारे में बात करेंगे। बट अंडरस्टैंड that कि government pays a lot of attention to left wing extremism. This is a very very important topic. The prime minister of India says that it is the greatest challenge to India's internal security. उसके बाद there are certain other also, जैसे कि ऑर्गेनाइज्ड क्राइम और उनका जो नेक्सस है टेररिज्म के साथ। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम से आप क्या समझते हैं? देखिए, ऑर्गेनाइज्ड क्राइम में आपने शायद कभी-कभी मूवीज में देखा हो। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम का कहने का मतलब है जब कुछ लोग या कुछ ग्रुप या कोई समुदाय या कुछ certain organisations crime criminal activities करते हैं इन एन ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म, यानी कि कहीं पर ड्रग्स बन रहे हैं, वो एक पर्टिकुलर पूरा का पूरा कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर तरीके से मेंटेन करके उनकी डिस्ट्रीब्यूशन चैनल्स होते हैं, उनका लॉजिस्टिक्स पूरा का पूरा होता है। इसी प्रकार से जो इलीगल आर्म्स का जो ट्रेड होता है, उसके अंदर पूरा का पूरा स्ट्रक्चर, एक कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर मेंटेन किया जाता है, एक तरीके की ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, there are certain people involve in those organised crime. अब ये जो ऑर्गेनाइज्ड क्राइम के द्वारा जो पैसा आता है, जो उसमें से इलीगल मनी कमाया जाता है, that money is funnelled to the terrorist activities also. इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे ऑर्गेनाइज्ड क्राइम और उनका टेररिज्म के साथ साथ क्या क्या नेक्सस है। These are one of the major five challenges to the India's internal security, but these are not only. उसके बाद कम्युनलिज्म, भारत अलग-अलग समुदाय से बना है और सिंस इंडिपेंडेंस रिलेटिवली हर समुदाय के बीच में पीस बनी हुई है। परंतु हम ये बात याद रखेंगे कि जब भारत आजाद हुआ था तो हमें उन्नीस सौ सैंतालीस में एक डिवाइडेड और ब्रोकन कंट्री मिला था, जिसमें बहुत मुश्किल से हमारे संविधान ने उनके, अ, डिफरेंट डिफरेंट समुदाय को उनके हक देने की कोशिश की है और उनके बीच में शांति बनाए रखने की कोशिश की है। परंतु समय-समय पर कुछ वेस्टेड इंटरेस्ट जो होते हैं दो समुदायों के बीच में, कभी हिंदू या मुसलमान के बीच में, कभी हिंदू या क्रिश्चियंस के बीच में, कभी मुसलमान या सिख के बीच में, किसी न किसी प्रकार की फूट डालकर उसको internal security का एज ए चैलेंज बनाने की कोशिश करते हैं। Communalism is also one of the challenges to the internal security. Caste and ethnic tensions भी कई बार, अ, लोकल, अ, अगर लोकली देखा जाए तो कई जगहों पर कास्ट और एथनिक टेंशंस जो है वो भी बेसिकली आंतरिक सुरक्षा के लिए चैलेंज बन जाती है। रीजनलिज्म और इंटरस्टेट डिस्प्यूट्स, वैसे इसके बहुत ज़्यादा बड़े-बड़े उदाहरण नहीं है। रीजनलिज्म अभी जनरली अपने अपने रीजन तक ही सीमित रहा है और इसके बहुत आफ्टर रिपरकशंस नहीं हुए हैं, परंतु अगर इसको ढंग से नहीं संभाला जाए, जैसे कि आप उन्नीस सौ अस्सी में, we will discuss this in detail, उन्नीस सौ अस्सी में प-, अ, पंजाब, अ, जम्मू कश्मीर के, अ, बीच में एक बफर स्टेट बनाने की कोशिश की थी पंजाब को, उसके अंदर खालिस्तान मूवमेंट, खालिस्तान मूवमेंट यानी कि पंजाब को एक डिफरेंट स्टेट बनाने की एक मूवमेंट को, अ, हवा दी गई थी। उस तरीके के रीजनलिज्म और कुछ इंटरस्टेट डिस्प्यूट्स जो कि कई बार वाटर से रिलेटेड होते हैं या कई बार टेरिटरी से रिलेटेड होते हैं, कई बार can flare up to a level which can actually bring a challenge to the internal security of India. Cyber crime and cyber security, this new challenge has arisen in last 15 years only, probably in last 2 decades if you think about it. Because this is new, इसीलिए इसको समझना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है और सारे के सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम इस पर फोकस इसलिए करते हैं। पिछले 10 सालों में हमारा जो सारा का सारा जो संरचना है, जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो एस्टेब्लिशमेंट है, जो गवर्नमेंट का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, वो सारा का सारा ऑनलाइन चला गया है, जिसकी वजह से पिछले 10 सालों में बहुत सारे से इंस्टेंसेस बढ़ गए हैं जब साइबर क्राइम और साइबर सिक्योरिटी internal security का मेन चैलेंज बनकर उभरा है। This is the most important topic in the internal security if seen from today's perspective.
देशों में जो डेटा है और दूसरे देशों की जो सेंसिटिव इंस्टॉलेशंस है, जैसे कि भारत का जो न्यूक्लियर प्लांट्स हैं, अब वो सारे के सारे इंटरनेट से कनेक्टेड है, तो कोई भी रोग देश, पाकिस्तान या चाइना के जो आईएसआई है या उनके जो हैकर्स हैं, वो भारत के मंत जो मिनिस्ट्री की जो वेबसाइट्स होती हैं या हमारी जो सेंसिटिव इंस्टॉलेशंस है, हाइड्रो पावर्स है, हाइड्रो पावर प्लांट्स जो हैं, न्यूक्लियर पावर प्लांट्स है, thermal power plants, they are all connected to internet. वो सारे के सारे आजकल साइबरली कनेक्टेड है और उनके ऊपर अटैक किया जाता है साइबर क्राइम के द्वारा, और साइबर सिक्योरिटी इसलिए उसमें बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है। इस चीज़ को डिस्कस करेंगे बहुत अच्छी तरीके से। अच्छा, बॉर्डर मैनेजमेंट। अब भारत जो है, भारत अपना लैंड बॉर्डर शेयर करता है टोटल सात कंट्रीज के साथ। वेल uh, टेक्निकली छः के साथ करता है, क्योंकि जो अफगानिस्तान के साथ हमारा बॉर्डर, जो मैं आपको इसको मैप में दिखाता हूं अच्छी तरह से, just a sec, I show you with the map. देखिए, भारत टोटल सात कंट्रीज के साथ बॉर्डर शेयर करता है। Number one Pakistan, number two China, number three Nepal, number four Bhutan, number five Bangladesh और नंबर छः म्यांमार। सातवां जो है वो है अफगानिस्तान, जिसके साथ हम टोटल 80 किलोमीटर्स, अफगानिस्तान 80 किलोमीटर का उनसे बॉर्डर शेयर कर सकते हैं, बट प्रैक्टिकल पर्पसेस के लिए, क्योंकि ये हमारा जो जम्मू एंड कश्मीर का हिस्सा है ये पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में आता है, तो हम उसको फिजिकली एक्सेस नहीं कर सकते हैं। तो इन जनरल टेक्निकली हम छः स्टेट्स के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं फॉर प्रैक्टिकल पर्पसेस, बट अगर पूछा जाए तो लीगली लेजिटिमेटली हमारा जो बॉर्डर शेयर होता है वो टोटल सात उसके साथ होता है। ऐसे में ये सात बॉर्डर में, जिसमें दो देश चाइना और पाकिस्तान, जिनके साथ हमारा बेसिकली एनिमिटी काफी सालों से बनी हुई है, वो बॉर्डर मैनेजमेंट और उसके बाद जो इलीगल इन्फिल्ट्रेशन है बांग्लादेश से होती है और जो म्यांमार से जो इलीगल आर्म्स का जो व्यापार होता है, ये हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है कि border management becomes one of the important factors while discussing the internal security. और उसके बाद कोस्टल सिक्योरिटी, छब्बीस ग्यारह यानी कि 26 नवंबर 2008 के बाद कोस्टल सिक्योरिटी भी एक बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा बन चुका है। पहले अगर हम देखें 2008 से पहले हम समझते थे कि जो लैंड बॉर्डर्स है उनको सिक्योर करना ही internal security के लिए काफ़ी काम रहेगा, परंतु 26 नवंबर 2008 को देखा गया कि पाकिस्तान ने मुंबई पर एक टेररिस्ट अटैक करवाया, परंतु वो कोस्टल तरीके से, मतलब कि जो वहां पर टेररिस्ट उस समय जो एंटर किए थे वो अरेबियन सी के द्वारा आए थे, यानी कि कोस्टल सिक्योरिटी भी internal security के लिए एक उतना ही महत्वपूर्ण इशू बन चुका है जितना कि भारत के जो लैंड बॉर्डर मैनेजमेंट है। These are the main internal security challenges in India, starting with the terrorism, hinterland ter-, hinterland terrorism, domestic और इंटरनेशनल दोनों। उसके साथ साथ इस टेररिज्म के दो इंपॉर्टेंट और सब पार्ट हैं, जम्मू एंड कश्मीर की मिलिटेंसी और इंसर्जेंसी नॉर्थ और ईस्ट इंडिया में। उसके साथ साथ लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म यानी कि नक्सलिज्म internal security का सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम का जो नेक्सस है टेररिज्म के साथ, ये भी हम डिस्कस करेंगे। Communalism, caste and ethnic tensions, regionalism and interstate disputes, इनको क्लब करके इकट्ठे एक साथ डिस्कस किया जाएगा क्योंकि मोर और लेस ये एक दूसरे से रिलेटेड है।
अभी पिछले एक डेकेड में साइबर क्राइम और साइबर सिक्योरिटी एक महत्वपूर्ण मुद्दा बनकर उभरे हैं भारत की आंतरिक सुरक्षा से संबंधित। And more importantly border management and coastal security both are related. एक लैंड बॉर्डर से एसोसिएटेड है और दूसरी कोस्टल बॉर्डर से एसोसिएटेड है। उन दोनों को वो कैसे कैसे चैलेंजेस और उनको किस प्रकार से मैनेज किया जाए internal security में, will be discussing this at length. हम चैलेंजेस पढ़ने के बाद internal security पर जो जो भारत को चैलेंजेस हैं उनके साथ साथ हम ये भी देखते हैं कि आखिर इन सबको फैक्टर्स क्या है। Why do we face such internal security challenges? Reason क्या है, ऐसा कौन सा फैक्टर है जो कि भारत की आंतरिक सुरक्षा की जो समस्याएं हैं उनके लिए रिस्पॉन्सिबल है। Well, first one is obviously unfriendly neighbours. Pakistan और चाइना इसमें दोनों सबसे ऊपर हैं। देखा जाए तो भूटान, नेपाल, बांग्लादेश और म्यांमार से भारत के जो इंटरनेशनल रिलेशंस हैं वो मोर और लेस अच्छे टर्म्स पर हैं, सबके सब फ्रेंडली रिलेशंस पर हैं, तो कोई बहुत ज़्यादा वहां पर खतरा नहीं है। परंतु पाकिस्तान और चाइना दोनों के दोनों हम पर एक वॉर भी डिक्लेयर कर चुके हैं, अटैक भी कर चुके हैं और इन कांस्टेंट एनिमी पे भी हैं। पाकिस्तान हमारे ऊपर वैसे पहले ही इंडिपेंडेंस से लेकर अब तक तीन बार लड़ाई डिक्लेयर कर चुका है और उनका एजेंडा भारत के साथ कांस्टेंट लड़ाई करने का या भारत को किसी प्रकार से कांस्टेंट एंगेज करने का लगा रहता है। पिछले कुछ दो डेकेड में चाइना भी भारत का जो उभार हो रहा है देश के इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पर, जो हमारा राइज हो रहा है, इकोनॉमिक राइज जो हो रहा है या हमारा जो पॉलिटिकल राइज हो रहा है, उसको रोकने की कोशिश में अब पाकिस्तान, चाइना ने भी बेसिकली इंडियन बॉर्डर पर कई प्रकार की नई एक्टिविटीज, इलीगल एक्टिविटीज स्टार्ट कर दी है। तो जो अनफ्रेंडली नेबर्स है वो भारत की internal security पर सबसे बड़ा फैक्टर होते हैं। दूसरा, poverty, unemployment and inequitable growth, widening gap between haves and have not, ये तीन चारों की चारों एक दूसरे से रिलेटेड है। देखिए, पॉवर्टी, अनएम्प्लॉयमेंट और इनइक्विटेबल ग्रोथ होने के कारण लोगों के अंदर रिजेंटमेंट बढ़ती है। लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म यानी कि नक्सलिज्म का जो इशू है वो रिलेटेड है पॉवर्टी, अनएम्प्लॉयमेंट और इनइक्विटेबल ग्रोथ से। Widening gap between the haves and have nots, आप पिछले कुछ दो तीन डेकेड में बहुत सारी सी डेवलपमेंट हुई है, गरीबी के अंदर काफ़ी कमी भी आई है, पॉवर्टी रिडक्शन भी बहुत अच्छा हुआ है, डेवलपमेंट के अंदर भारत की जो जीडीपी है पिछले कई दस पंद्रह सालों तक आठ प्रतिशत की स्पीड से भी बढ़ी है, परंतु उसके बावजूद भी वो ग्रोथ हुई है कई जगहों पर इनइक्विटेबल, यानी कि कुछ सेक्शंस जो सोसाइटी के हैं वो काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रो किए हैं, लेकिन वो ग्रोथ कुछ नीचे के तबकों या कुछ नीचे के शहरों में नहीं पहुंच पाई है। उस इनइक्विटेबल ग्रोथ की वजह से, उस पॉवर्टी और अनएम्प्लॉयमेंट की वजह से कुछ वेस्टेड इंटरेस्ट उस चीज़ को एक्सप्लॉइट करके रेडिकलाइज कर देते हैं लोगों को, समुदायों को, देश के अगेंस्ट, एस्टेब्लिशमेंट के अगेंस्ट। ये मेजर रीजन बनकर उभरते हैं internal security प्रॉब्लम्स में। जम्मू एंड कश्मीर मिलिटेंसी, नॉर्थ ईस्ट में जो मिलिटेंसी है, एक्सट्रीमिज्म है या टेररिज्म है, लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म यानी कि नक्सलिस्ट, नक्सलाइट की जो प्रॉब्लम है, वो सारी की सारी problems, poverty, unemployment, inequitable growth, haves और have nots के बीच में जो फर्क है, उन सबसे रिलेटेड है कहीं ना कहीं। इसके साथ साथ इसी चीज से एक इंटरकनेक्टेड होता है फेलियर ऑन एडमिनिस्ट्रेटिव फ्रंट और दी गवर्नेंस डेफिसिट। सिर्फ पॉवर्टी और अनएम्प्लॉयमेंट की वजह से बेसिकली रेडिकलाइजेशन नहीं होती है या internal security प्रॉब्लम्स नहीं होती है। It is also a failure of administrative या गवर्नेंस डेफिसिट। जब गवर्नेंस का डिफिसिट हो जाता है कहीं पर तो उसकी वजह से भी जो लोग होते हैं वो रिजेंट करने लग जाते हैं सरकार को, नेशन को, देश को, and they try to figure out their own destiny, which creates secessionist movements और सेपरेटिस्ट मूवमेंट्स क्रिएट कर देते हैं, जिसकी वजह से अगेन आंतरिक सुरक्षा पर खतरा पड़ सकता है। इन लास्ट फ्यू इयर्स हमारे देश के समुदायों के बीच में जो कम्युनल डिवाइड है, यानी कि जो रिलीजन सेक्ट के बेसिस पर जो डिवीजन आ रही हैं, जो दरारें आ रही हैं, वो भी अब बड़ा मेजर इंपॉर्टेंट फैक्टर बनकर उभर सकता है भारत की आंतरिक सुरक्षाओं की समस्याओं को लेकर। ये सारी की सारी प्रॉब्लम्स है, इन सबको भी डिटेल में डिस्कस करेंगे। बट एज ए अगर आपके पास internal security पर उनको समझने के लिए कोई एसे लिखने के लिए आए या कोई जनरल आंसर आ जाए, अगर बहुत स्पेसिफिक आंसर आया है तो you will write only the specific concepts, लेकिन अगर जनरल आंसर आए so all these points can be mentioned while writing answer on internal security. चलिए, जो फैक्टर्स और रिस्पॉन्सिबल हैं, कंटेंशियस पॉलिटिक्स जो कि सेक्टेरियन, एथनिक, लिंग्विस्टिक और डिवाइसिव क्राइटेरिया पर है, अगेन मोर और लेस रिलेटेड है कम्युनल डिवाइड से ही। भारत के अंदर कई सारी जगह हैं जहां पर सेक्टेरियन या एथनिक या सिर्फ लिंग्विस्टिक बेसिस पर सेपरेटिज्म की कुछ मूवमेंट्स हैं, जिनकी वजह से internal security को भी खतरा है। स्टेबलाइज्ड जो स्टेट है, जो कि स्टेबल स्टेट्स हैं, वो बेसिकली अनस्टेबल हो सकती हैं किसी भी समय। Porous borders having very rough terrain. अब भारत का जो बॉर्डर है वो पंद्रह हजार किलोमीटर का है, the land border fifteen thousand kilometre. Pakistan, China, Nepal, Bhutan, Bangladesh और म्यांमार को मिलाकर जो हमारा लैंड बॉर्डर है वो पंद्रह हजार किलोमीटर तक का है। उसमें बहुत ज्यादा एरिया जो है वो कई सारे रफ टेरेन से गुजरता है, बड़े हिमालयों से गुजरता है और कई जगहों पर पोरस बॉर्डर भी है। पोरस बॉर्डर जैसे कि बांग्लादेश का जो बॉर्डर है या म्यांमार का जो बॉर्डर है वो काफी पोरस है, तो जो मिलिटेंट्स हैं, जो इलीगल मिलिटेंट्स हैं या इलीगल इमिग्रेंट्स हैं, वो उसके अंदर बहुत ही आसानी से भारत के अंदर एंटर कर जाते हैं, which later on then creates problem for the and internal security. Again उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। This is one of the porous border Bharat के जो हैं वो बेसिकली बहुत ही मेजर फैक्टर है internal security को रिस्पॉन्स, internal security के लिए रिस्पॉन्सिबल जो होते हैं। अच्छा, मोर इंपॉर्टेंटली अगर हम देखें इन सबसे संबंधित जो चीज है, पुअर क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम और जो करप्शन है क्रिमिनल्स के बीच में, पुलिस के बीच में और पॉलिटिशियंस के बीच में, जिसकी वजह से जो ऑर्गेनाइज्ड क्राइम है वो अनचेक्ड जाता है। Current affairs से इसको कनेक्ट करके देखिए। अभी अभी रिसेंटली आपने उत्तर प्रदेश में एक केस सुना था, विकास दुबे।
विकास दुबे वाज एक क्रिमिनल था जो कि पिछले दो डेकेड से, क्योंकि उसका क्रिमिनल्स पुलिस और पॉलिटिशियंस के साथ एक नेक्सस था, उसको एक प्रकार की सुरक्षा प्रदान की गई थी, राइट। वो अनअबेटेड अपना क्रिमिनल एम्पायर चला रहा था, इवन दो बहुत आसानी से उसको रोका जा सकता था अगर कभी भी पॉलिटिकल या पुलिस की किसी प्रकार की विल होती। फाइनली जब उसने कोई टेररिस्ट एक्टिविटी को ही अंजाम दिया तब जाकर उसके काम को रोका गया। अगर ये करप्शन और ये क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के अंदर सुधार हो तो भारत की internal security को बहुत ही ज्यादा सपोर्ट मिल सकता है और बहुत ही ज्यादा बेहतर हो सकती है। इंडीड भारत की internal security को बेटर करने के लिए दिस इज वेरी नेसेसरी कि क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम में बदलाव लाए जाएँ और जो क्रिमिनल पुलिस और पॉलिटिशियंस के बीच में जो करप्शन का नेक्सस है उसको ब्रेक डाउन जरूर किया जाए। That is the prime importance, prime necessity कि भारत की internal security को कैसे बढ़ावा दिया जाए और कैसे हमारे देश को अंदर से सुरक्षित किया जाए। बात करते हैं आगे आने वाले टॉपिक के ऊपर कि किसी भी देश का जो internal security डॉक्ट्रीन है वो किस चीज को इंक्लूड करना चाहिए, उसके अंदर क्या एलिमेंट्स होने चाहिए। internal security डॉक्ट्रीन को क्या इंक्लूड करना चाहिए, उसमें सबसे पहले मैं आपको इसमें एक एक जो पॉइंट्स है उस पर छोटा छोटा डिस्कशन दे देता हूं ताकि आपको अच्छी तरह से आइडिया रहे कि internal security का जो डॉक्ट्रीन है किसी भी देश को बनाना हो, मोर इंपॉर्टेंटली भारत को अगर बनाना है, उसके अंदर क्या-क्या महत्वपूर्ण एलिमेंट्स रखने चाहिए। तो हम सबसे पहले डिस्कस करते हैं political. Political element internal security doctrine के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। भारत में जो internal security के चैलेंज है वो कई प्रकार के हो सकते हैं, सेसेशनिस्ट भी हो सकते हैं, सेपरेटिस्ट भी हो सकते हैं और कुछ रीजनल भी हैं, कई बार कुछ नेचर में रीजनल भी हो सकते हैं। इसीलिए भारत का जो internal security डॉक्ट्रीन हो उसके अंदर एक पॉलिटिकल विल जरूर होनी चाहिए। हमें जो सेसेशनिस्ट, सेपरेटिस्ट या रीजनल जो एलिमेंट्स हैं उनके लिए एक क्लियर कट पॉलिसी होनी चाहिए, उनको डील करने के लिए स्ट्रिंजेंट लॉज भी होने चाहिए। जब तक पॉलिटिकल विल नहीं होगी तब तक internal security पे या बेसिकली कुछ ना कुछ एरियाज जो होंगे देश के वो अनस्टेबल होते रहेंगे, बल्कि कोई ना कोई वेस्टेड इंटरेस्ट, चाहे वो एक्सटर्नल हो चाहे वो इंटरनल हो, किस अपने फायदे के लिए इस प्रकार की जो सेपरेटिस्ट एक्टिविटीज हैं उनको हवा देते रहेंगे। अब इस चीज के लिए सबसे पहले सबसे क्लियर पॉलिसी चाहिए और स्ट्रिंजेंट लॉज होने चाहिए। सेक्सेशनिस्ट और जो सेपरेटिस्ट ग्रुप्स हैं उनको किस प्रकार से डील करना है ये पॉलिटिकल विल पर नेसेसिएट होता है। साथ में जो रीजनल एस्पिरेशंस है और एथनिक डिमांड्स हैं, देखिए इसमें अगर बहुत क्लियर कट बात किया जाए तो सिंपल बात है कि जो सेसेशनिस्ट हैं और जो सेपरेटिस्ट हैं यानी ऐसे समुदाय, ऐसे ग्रुप जो कि भारत देश के संविधान से, भारत के बिल्कुल पॉलिटिकल सिस्टम से ही बिल्कुल अलग होना चाहते हैं और अपनी नई आइडेंटिटी बनाई चाहते, बनाना चाहते हैं, this might lead to disintegration at a much larger scale. In secessionist और सेपरेटिस्ट एलिमेंट को काफी हैवी हैंड से ही डील करना पड़ेगा, करना चाहिए स्ट्रिंजेंट लॉज के द्वारा। बट मोर इंपॉर्टेंटली जो रीजनल एस्पिरेशन है और एथनिक डिमांड्स हैं उनको थोड़ी सी एक reasonably softer and sympathetic approach देकर उनकी डिमांड्स को सुनना भी पड़ेगा और उनको रीजनेबल तरीके से उनको पूरा भी करना पड़, एक जरूरी जरूरत बन जाती है आंतरिक सुरक्षा को मेंटेन करने के लिए। यानी कि internal security का जो डॉक्ट्रिन है उसके अंदर पॉलिटिकली सेक्सेशनिस्ट, सेपरेटिस्ट और जो रीजनल डिमांड्स हैं उनको उसके अंदर कैसे एडजस्ट किया जाए, ये बहुत ही क्लियर लॉ के द्वारा और स्ट्रिंजेंट लॉज के द्वारा क्लियरली डिफाइंड होना चाहिए। अगर हम देखें internal security डॉक्ट्रिन में सोशो इकोनॉमिक, अभी अभी हमने जब फैक्टर्स डिस्कस किए थे internal security के, तो हमने देखा था कि पॉवर्टी, अनएम्प्लॉयमेंट, इनइक्विटेबल ग्रोथ, जो डिफरेंसेस है हैव्स या have nots के बीच में, वो बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दा बन जाते हैं internal security पर चैलेंजेस खड़ा करने के लिए। ऐसे में सोशो इकोनॉमिक एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है इंडियन, इंडिया के internal security डॉक्ट्रिन के लिए। किसी भी सोसाइटी के सेक्शन के जो सोशो इकोनॉमिक ग्रीवांसेस हैं, जो कि पॉवर्टी से, अनएम्प्लॉयमेंट से या डिस्प्लेसमेंट से अराइज होते हैं, उनको सीडेट करना, उनको सेटिस्फाई करना, उनको उस तरीके से, उनको अगर जैसे कोई हाइड्रो पावर प्लांट की वजह से कोई समुदाय है या कोई सेक्शन है जिसका डिस्प्लेसमेंट हुआ है, जिसको फिजिकली डिसलोकेट करना पड़ा है उस जगह से, तो उनका जो रिहेबिलिटेशन है वो करना भारत की सरकार की और इंडियन सोसाइटी की और गवर्नेंस की, गवर्नमेंट की पूरी की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। इससे दो चीज़ें हो जाती हैं। सबसे पहले तो न्याय होता है, this leads to justice. More importantly it also stops कि किसी भी देश के किसी समुदाय में सरकार के अगेंस्ट या सोसाइटी के अगेंस्ट किसी प्रकार की अन्याय की या रिजेंटमेंट की भाषा, रिजेंटमेंट की अब भावना हो। भारत की जो डेवलपमेंट है, जो इस समय प्रोग्रेस देश कर रहा है, इकोनॉमिक प्रोग्रेस जो कर रहा है, पॉलिटिकल प्रोग्रेस, टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस जो कर रहा है, वो हर सोसाइटी के हर सेक्शन तक पहुंचना जरूरी है ताकि कोई भी रीजनल डिस्पैरिटी ना रहे, जो कि इस समय भारत में कई जगहों पर काफ़ी है। इंडीड उन्हीं रीजनल डिस्पैरिटी की वजह से लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म ने जन्म लिया था। जम्मू एंड कश्मीर मिलिटेंसी के अंदर भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है वो regional disparity. North east extremism, north east terrorism में भी बेसिकली जो रीजनल डिस्पैरिटीज है हमेशा एक फैक्टर की तरह उभर कर आता है। तो सोशो इकोनॉमिक जो फैक्टर्स हैं उनको internal security डॉक्ट्रिन में जरूर इंक्लूड कर कर एक डॉक्ट्रिन को डेवलप करना जरूरी है।
सोशो इकोनॉमिक फैक्टर्स के साथ और गवर्नेंस, ये दोनों के दोनों सेपरेट नहीं बल्कि एक इंटर रिलेटेड एलिमेंट है। जहां सोशो इकोनॉमिक फैक्टर्स आते हैं वहीं पर गवर्नेंस भी पार्ट ले लेता है। तो जो पॉवर्टी, अनएम्प्लॉयमेंट, डिस्प्लेसमेंट से संबंधित जो रिजेंटमेंट होती है उनको खत्म करने के लिए गवर्नेंस ही एक सही रास्ता है। स्टेट की ड्यूटी बनती है, देश के सरकार की या स्टेट की एक ड्यूटी बनती है कि जो गवर्नेंस के अंदर करप्शन है उसको किसी भी प्रकार से रोका जाए और गुड गवर्नेंस रिमोटेस्ट, हमारे देश के जितने भी रिमोटेस्ट से रिमोटेस्ट, सिर्फ मेट्रो तक या किसी बड़े शहर तक या टीयर वन टाउन तक, दिल्ली, मुंबई या चेन्नई या कोलकाता तक ही गुड गवर्नेंस को आ, रोक कर नहीं रखना है, बल्कि रिमोटेस्ट से रिमोटेस्ट यानी जो देश के अंदर जो हिंटरलैंड है, जो गांव है, जो टीयर थ्री टाउन है, जो टीयर फोर टाउन है, वहां तक उस गुड गवर्नेंस को पहुंचाना internal security के लिए भी बहुत जरूरी है। गवर्नेंस और सोशो इकोनॉमिक फैक्टर्स जो हैं internal security डॉक्ट्रिन के अंदर दोनों साथ और साथ संबंधित ही मेंशन करना, जब भी अगर आप कहीं पर लिखें, ये दो दोनों रिलेटेड हैं एक दूसरे से। चलिए, internal security डॉक्ट्रिन में सबसे इंपॉर्टेंट फाइनली आता है पुलिस एंड सिक्योरिटी फोर्सेस। आखिर लास्ट में जाके आंतरिक सुरक्षा को मेंटेन कौन करेगा? पुलिस और जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं। अब ऐसे में अगर कहीं पर पुलिस से रिलेटेड कुछ एलिगेशंस आती हैं कि पुलिस एट्रोसिटी करती है, पुलिस फ्रेंडली नहीं है, पुलिस अनजस्ट है, पुलिस करप्ट है, तो ये प्रॉब्लम सारी की सारी internal security को एग्रावेट कर सकती है। इन प्रॉब्लम्स को एग्रावेट ना होने देने के लिए बहुत ज़रूरी है कि जो भारत की पुलिस है और भारत की जो सेंट्रली आर्म्ड पुलिस फोर्सेज हैं वो सेंसिटाइज्ड हों लोगों की ज़रूरतों से। They should be seen as a friend to people instead of something to be intimidated by. हमें इसके लिए पुलिस रिफॉर्म्स को कैरी करने की ज़रूरत है। पुलिस को न्यूट्रल, क्योंकि कई बार ऐसा लगता है कि पुलिस सिर्फ और सिर्फ एस्टेब्लिशमेंट की लिए हैंडल कर रही है या आयरन हैंड से, जो बेसिकली कई बार कहा जाता है कि पुलिस जब थोड़ा सा ब्रूटली या थोड़ा सा हार्ड तरीके से जब किसी समुदाय को या किसी सेक्शन ऑफ सोसाइटी को हैंडल करती है तो पुलिस आयरन हैंड से उन्हें हैंडल कर रही है, यानी कि डंडे से उनको हैंडल करती है। ऐसे में ये जो प्रॉब्लम्स है ये सोसाइटी के अंदर, समाज के अंदर internal security की प्रॉब्लम्स को एग्रावेट कर सकता है। तो पुलिस रिफॉर्म्स की ज़रूरत बहुत ज़्यादा है ताकि पुलिस इस बात के लिए सेंसिटाइज हो सके कि वो समाज की, नागरिकों की दोस्त की तरह काम करे, फ्रेंडली उनकी नेचर हो और वो एक न्यूट्रल फोर्स की तरह, यानी कि जिनका काम सिर्फ लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना हो, ना कि किसी की साइड लेना, उस प्रकार से वो आएगी तो वो जो ट्रांसपेरेंट और प्रोफेशनल बॉडी पड़ेगी, that would go a long way in long way in maintaining the internal security of India. Police and security forces हमारे internal security syllabus का सबसे सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, ठीक है। इसके अंदर हम पुलिस और पुलिस रिफॉर्म्स के बारे में भी डिस्कस करेंगे, साथ ही साथ जो हमारी सात सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेज हैं उन सारे के सारे बारे में भी डिस्कशन होगा, जैसे कि सी I S F हो गई, बी एस एफ होगी, I T B P, Assam Rifles. We will discuss them all at detail. उनका क्या क्या मैंडेट है और किस किस प्रकार के पुलिस रिफॉर्म्स की जरूरत है, किस प्रकार की प्रॉब्लम्स वो अभी फेस कर रहे हैं, क्या टेक्नोलॉजिकल इश्यूज हैं, क्या पर्सनल से जो इश्यूज हैं, करप्शन का जो इशू है और कैसे उनको ट्रांसपेरेंट और प्रोफेशनल बॉडी बनाया जा सके। This will be discussed in the coming lectures. Be with me. Bharat एक फेडरल देश है, ये हमारे संविधान के अंदर हमारे बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट है, ये हम जानते हैं। एक फेडरलिज्म। अब भारत फेडरलिस्ट देश है, इसका मतलब ये है कि जो आंतरिक सुरक्षा है उसके अंदर सेंटर और स्टेट का कोऑर्डिनेशन बहुत जरूरी है। गृह मंत्रालय जो कि रिस्पॉन्सिबल है internal security के लिए, वो एक सेंट्रल मिनिस्ट्री है, राइट। बट सेंट्रल मिनिस्ट्री जब तक जो राज्यों की जो मिनिस्ट्री है उनसे कोऑर्डिनेट नहीं कर पाएगा तो आंतरिक सुरक्षा को कैसे मेंटेन करेगा। सेंटर और स्टेट के बीच में कई बार मिस कोऑर्डिनेशन और डी कोऑर्डिनेशन होने की वजह से internal security की कई सारी प्रॉब्लम्स बढ़ी हैं। So we need to ensure कि इंडिया का जो internal security डॉक्ट्रिन हो उसके अंदर सेंटर स्टेट कोऑर्डिनेशन एक इंपॉर्टेंट पिलर की तरह हो। हमें एक ऐसा इंस्टीट्यूशनल फ्रेमवर्क बनाना जरूरी है जहां पर सेंटर स्टेट की जो कोऑर्डिनेशन की जो प्रॉब्लम्स है वो सारी की सारी दूर हो जाए and all of the parts of the machine works in a synergy at all levels. क्योंकि ये दोनों से संबंधित है। अगर केंद्र सरकार है और राज्य सरकार है, वो ही एक दूसरे को बनाती है। केंद्र सरकार बनती है राज्य सरकारों के द्वारा, राज्य सरकार बनती है केंद्र से केंद्र सरकारों के द्वारा। तो किसी भी राज्य में किसी भी प्रकार का कोई भी खतरा होता है, चाहे वो रूलिंग गवर्नमेंट से संबंधित हो या रूलिंग पार्टी से रिलेटेड हो या ना हो, वो भारत की एज अ होल आंतरिक सुरक्षा को खतरा पैदा कर सकता है। So the centre state coordination is a very very important pillar when will be discussing the internal security doctrine. And finally, the unseen one, but unsaid one, but incredibly important, the intelligence. 26 नवंबर 2018, 2008, 26 नवंबर 2008, 26 नवंबर 2008 को मुंबई पर टेररिस्ट हमला हुआ था, जिसमें कई बार माना जाता है कि वो इंटेलिजेंस फेलियर की वजह से और सेंटर और स्टेट की जो एजेंसीज थी उनके बीच में सही कोऑर्डिनेशन ना होने की वजह से हुआ था। किसी भी प्रकार की टेररिस्ट एक्टिविटी को रोकना या किसी भी प्रकार की internal security की डिस्टर्बेंसेस को रोकना इंटेलिजेंस का सबसे महत्वपूर्ण काम है।
आईबी इंटेलिजेंस ब्यूरो जिसके लिए आप इस समय पढ़ रहे हैं, वो बेसिकली यही काम करता है। internal security का सबसे सबसे मेजर कंपोनेंट, आखिर सफलता उसी को तो कही कही जाएगी कि जब कहीं डिस्टरबेंस होने वाली हो या कहीं पर किसी प्रकार का कोई टेररिस्ट एक्ट होने वाला हो, उसको पहले से रोका जा सके। ये काम हमारा सबसे पहले करती है इंटेलिजेंस, जो कि दोनों के दोनों एक्सटर्नल थ्रेट और इंटरनल थ्रेट पे अलर्ट होने के लिए जरूरी होता है। Intelligence forms the central pillar. Bharat की जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, जैसे कि raw, intelligence bureau, Indian police forces, NSA, national security agencies, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस चीज़ के लिए कि अगर इंटेलिजेंस नहीं कलेक्ट होगी तो टेररिस्ट एक्ट और इंटरनल डिस्टर्बेंसेज एक्सटर्नली एडेड होते रहेंगे और बढ़ते रहेंगे। इसके लिए हमें ज़रूरत है कि हमारे पास डिफेंसिव और साथ ही साथ ऑफेंसिव इंटेलिजेंस दोनों की दोनों ज़रूरत हो, जो कि हमें किसी भी आने वाले खतरों के लिए फोरवार्न कर सके, यानी कि हमें पहले से वार्निंग दे सके कि इस प्रकार से कोई एक्सटर्नल सपोर्ट आ रहा है किसी इंटरनल डिस्टर्बेंस को, और साथ ही साथ उनको न्यूट्रलाइज भी कर सके किसी भी इंपेंडिंग थ्रेट को, आने वाले किसी भी इंपेंडिंग थ्रेट को, और ज़रूरत पड़ने पर प्रोएक्टिव स्टेप्स भी ले सके। Even before the enemy acts, the intelligence agency shall be able to act against them. तो इंटेलिजेंस वाला जो फ्रेमवर्क है internal security का सबसे सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण फैक्टर है internal security डॉक्ट्रिन में। We will discuss this in the complete chapter. Intelligence is also related to the border management. Border management के बारे में हम अभी पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। भारत का जो बॉर्डर है मैं आपको दिखाता हूं इस बार, ठीक है। देखिए इंडिया का जो बॉर्डर है कम से कम सात कंट्रियों से कनेक्टेड है। जैसे कि मैंने पहले एक्सप्लेन किया कि बेसिकली छः से है, क्योंकि पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर फिजिकली हमें एक्सेसिबल नहीं है। तो अफगानिस्तान का जो बॉर्डर है वो, अगर आपके पास कोई एमसीक्यू क्वेश्चन आता है तो उसमें मेंशन यही करना है कि पाकिस्तान का, सॉरी, अफगानिस्तान का जो बॉर्डर है वो भारत से कनेक्टेड है। टोटल वो है 80 किलोमीटर का। India is connected to Afghanistan through an 80 kilometre borders, ठीक है। बट प्रैक्टिकल पर्पसेस के लिए वो कनेक्टेड नहीं है क्योंकि that area is occupied by Pakistan. Total 15,000 kilometre का है, जिसमें से हमें वॉर हो चुकी है एटलीस्ट तीन साइड पर। पश्चिमी साइड पर पाकिस्तान से लड़ाई हो चुकी है, उत्तरी साइड पर चाइना से लड़ाई हो चुकी है, और पूर्वी साइड पर ईस्ट पाकिस्तान यानी कि जिसे अभी बांग्लादेश कहा जाता है वहां पर भी लड़ाई हो चुकी है। यानी कि टोटल तीन साइड पर तीन साइड पर लड़ाई हो चुकी है भारत की। लैंड बॉर्डर के टोटल तीन डायरेक्शन है और तीनों डायरेक्शन पर एक बार लड़ाई हो चुकी है। तो बॉर्डर मैनेजमेंट तो internal security के लिए सबसे इंपॉर्टेंट वैसे ही बन गया। उसके साथ साथ देखिए तीन लड़ाइयां हो चुकी हैं तीन अलग अलग बॉर्डर पर। इन्फिल्ट्रेशन प्रॉब्लम, पंजाब के जो बॉर्डर से इन्फिल्ट्रेशन होती है, कश्मीर के बॉर्डर पर होती है, इलीगल इमिग्रेशन होता है बांग्लादेश की साइड से, और smuggling of weapons from the Indo Myanmar border.
यानी अभी तक सिर्फ नेपाल और भूटान बचे हुए हैं, वरना बाकी जो भी बाकी, अ, क्या कहते हैं चार जो देश हैं उनके साथ किसी न किसी प्रकार की प्रॉब्लम है ही। पाकिस्तान के पूरे के पूरे बॉर्डर पर या तो इलीगल इमिग्रेशन या तो इलीगल इन्फिल्ट्रेशन होती है, जो कि कारगिल वॉर में देखा गया था। वो वैसे भी उस समय क्या कहते हैं पूरा का पूरा बॉर्डर ही सेंसिटिव है, वहां पर वो हमेशा एक्टिव, अ, अ, किसी भी समय वॉर वाली सिचुएशन बन सकती है। चाइना भी इस समय इन रिसेंट ईयर्स में बहुत ज़्यादा, अ, बॉर्डर्स पर एक्टिव हो चुका है। सिक्किम के करीब भी उसने आक्रामक रूप दिखाया और अभी इस समय अक्साई चिन में, यानी जो पैंगोंग सो लेक है, वहां पर भी वो स्टेटस को को बदलने की कोशिश कर रहा है। इन लैंड बॉर्डर्स को इफेक्टिवली गार्ड करना ताकि जो ये टेररिस्ट हैं इनको इन्फिल्ट्रेट करने से रोका जा सके, इलीगल इमिग्रेशन, यहां से जो ड्रग्स आ रहे हैं, यहां से जो इलीगल आर्म्स आ रहे हैं, इनको रोका जा सके। Border management becomes an important key in internal security. छब्बीस बाई अठारह, छब्बीस, अ, नवंबर 2008 के बाद coastal security again has also gained special attention. इसके लिए नेवी, कोस्ट गार्ड और कोस्टल पुलिस, इन तीनों के तीनों जो रोल्स हैं इनको क्लियरली डिफाइन करना पड़ेगा। We will discuss this, एक सेपरेट चैप्टर में कोस्टल सिक्योरिटी को पूरा का पूरा कंप्लीटली डिस्कस किया जाएगा। ठीक है, लास्ट डेकेड में ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन चुका है। इंडीड अभी रिसेंटली जो चाइना है उसने काफ़ी एक्टिविटी बढ़ा दी है इंडियन ओशियन में, अरेबियन सी में और बे, अ, बे ऑफ बंगाल में भी। ऐसे में हमारी जो कोस्टल सिक्योरिटी है gains a lot of importance, hence this shall be discussed as a separate topic. Border management को एक बार आप अच्छी तरह से फिर दोबारा से रिपीट करके एक बार ध्यान से देख लीजिए कि भारत के बॉर्डर किस किस से कनेक्टेड है। देखिए, भारत का जो सबसे सेंसिटिव बॉर्डर है, जो सबसे ज्यादा कांस्टेंट वॉर्स में रहा है, वो है पाकिस्तान के साथ पहला, दूसरा चाइना के साथ। मैं आपको बता देता हूं कि भारत का जो लैंड बॉर्डर, जो सबसे लंबा लैंड बॉर्डर है, वो है बांग्लादेश के साथ, नंबर थ्री, यानी कि the largest land border shared by which country, Bangladesh, तीन। उसके बाद एक नेपाल, पांचवा भूटान और छठा म्यांमार से। देखिए कि टोटल सबसे पूर्वी दिशा के टोटल चार राज्य हैं जो कि बर्मा से जिनका लैंड बॉर्डर टच होता है, ठीक है। और साथ में ये जो स्काई ब्लू कलर में आप देख रहे हैं, this is Pakistan occupied Kashmir, Kashmir का वो हिस्सा जिसको पाकिस्तान ने ऑक्यूपाई किया हुआ है, ये अफगानिस्तान से यहां से कनेक्टेड है। प्रैक्टिकल पर्पसेस के लिए इंडिया इसको इस समय फिजिकली एक्सेस नहीं कर सकता है, बट लीगली इंडिया का बॉर्डर पा-, अ, अफगानिस्तान से टच है। ये जो बॉर्डर है टोटल पंद्रह हजार किलोमीटर का है। इस बॉर्डर की मैनेजमेंट internal security के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहीं से वॉर हो सकती है, यहीं से इलीगल इन्फिल्ट्रेशन होती है, इलीगल इमिग्रेशन होती है, ड्रग्स का कारोबार यहीं से किया जाता है और बेसिकली इलीगल आर्म्स भी यहीं से स्मगल किए जाते हैं।
इसके साथ साथ इंडिया का कोस्टल बॉर्डर जो पूरा का पूरा किसी लैंड से टच नहीं है, परंतु अरेबियन सी और बेसिकली बे ऑफ बंगाल से टच है, इसको मेंटेन करती है नेवी, कोस्टल पुलिस और कोस्ट गार्ड। ये सारे के सारे will discuss it in detail. Recently Bharat के जो आर्मी चीफ है उन्होंने कहा कि भारत को इस समय तैयार रहना चाहिए टू एंड हाफ फ्रंट पर लड़ाई करने के लिए किसी भी समय। टू एंड हाफ फ्रंट का मैं आपको एक बार मतलब समझा देता हूं, क्योंकि ये क्वेश्चन आपसे प्रीलिम्स में भी पूछा जा सकता है कि what is two and half front, और ये भी आपसे, ये आपसे मेंस में भी इसके बारे में पूरा का पूरा विश्लेषण पूछा जा सकता है। टू एंड हाफ फ्रंट का मतलब है कि सबसे पहले एक फ्रंट तो हो गया पाकिस्तान का, ऐसी संभावना पैदा होती है कि पाकिस्तान हमें एक तरफ से वॉर डिक्लेयर कर दे और उसी के साथ साथ कॉल्यूजन में दूसरे फ्रंट से चाइना भी वॉर डिक्लेयर कर दे। दो फ्रंट हो गए, और जो टू एंड हाफ, जो ये हाफ फ्रंट आर्मी चीफ ने कहा वो बेसिकली है भारत की internal security के, कि ये दोनों फ्रंट पर इंडिया को एंगेज करके आंतरिकली कोई डिस्टर्बेंस पैदा करे जिससे भारत को अनस्टेबल करने की कोशिश की जा सकती है। So two and half front, we will discuss this in detail, but मैं अभी इस समय कॉन्सेप्ट के लिए समझा देता हूं कि जब आर्मी चीफ कहते हैं कि भारत को टू एंड हाफ फ्रंट पे लड़ाई करनी पड़ सकती है तो उसका मतलब क्या होता है। तो पहला तो हो गया पाकिस्तान का एक फ्रंट, दूसरा हो गया चाइना का एक फ्रंट, और जो हाफ वाला फ्रंट है यानी इंटरनली हमें किसी टेररिस्ट एक्टिविटी से या किसी आंतरिक डिस्टर्बेंस से या अंदर कोई सिविल वॉर, भारत की टेरिटरी के अंदर कोई सिविल वॉर करने की कोशिश की जा सकती है, उसको कहा जाता है हाफ फ्रंट। ठीक है, चलिए, एंड साइबर सिक्योरिटी, ये मैंने आपको पहले ही बताया है कि पिछले 10 से 20 सालों के बीच में इससे ज़्यादा महत्वपूर्ण मुद्दा नहीं बन पाया है। Cyber space will be the theatre of warfare in the twenty first century. भाई पहले अगर हम बहुत एंशिएंट तरीके पे दिया जाए तो जो ज़्यादातर लड़ाइयाँ होती थी वो बेसिकली लैंड पर होती थी, राइट। तलवार से तीर, तलवारों से भालों से लड़ा करते थे, तो वो लैंड पर होता था, वो सबसे इंपॉर्टेंट थिएटर था वॉर का। फिर धीरे धीरे जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ी तो बेसिकली नेवी भी लड़ने लग गई। जैसे जैसे पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी में ट्रेड बढ़ा, बोट की जो टेक्नोलॉजी थी, शिप टेक्नोलॉजी के अंदर डेवलपमेंट हुई, तो शिपिंग लड़ाइयाँ भी होने लगी, नेवी भी इंप्रूव होने लग गई। और उस समय जो तीसरी, जो सेकंड वाला था वो था वाटर। तो पहले वाला लैंड था, दूसरे वाला वाटर था। और पिछले बीसवीं सदी में बेसिकली जो फाइनल, जो थर्ड वॉरफेयर था वो बेसिकली हो गया एयर में, यानी कि अब एक दूसरे की एयरफोर्स भी हवा में भी लड़ाई होने लग गई, टेक्नोलॉजी काफ़ी डेवलप हो चुकी थी। अब माना जाता है कि इक्कीसवीं सदी में जो साइबर स्पेस है, इंटरनेट का जो स्पेस है, जो साइबर स्पेस है, it will be the main theatre of the warfare. क्यों? क्योंकि ये बहुत ही रिमोट एरिया से, कोई चाइना का हैकर है वो शंघाई में बैठा हुआ दिल्ली में किसी इंपॉर्टेंट हमारे सर्वर या किसी मंत्रालय पर या किसी सेंसिटिव ऑर्गेनाइजेशन पर अटैक कर सकता है। सो ऐसा माना जाता है कि cyber space will be the theatre of warfare in the twenty first century. Hence the importance of this topic. We will discuss this in detail as much as possible.
internal security के बारे में आज मैंने आपको कुछ कुछ डिस्कशन किया है, which was an introduction, जो आपको बताना चाहता था मैं कि internal security आखिर होती क्या है, क्या-क्या फैक्टर्स हैं, इसके एट्रीब्यूट्स क्या हैं, भारत को कौन-कौन से चैलेंजेस हैं। मैं आपको कुछ क्वेश्चंस के साथ छोड़ता हूं, आप इन क्वेश्चंस के बारे में थोड़ा विचार कीजिएगा। ऐसे ऐसे कुछ क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे, they are related to the internal security. ये आपको आइडिया भी देंगे कि आने वाले जो चैप्टर्स हैं, आने वाले जो लेक्चर्स हैं, हम उनको किस प्रकार से पढ़ेंगे और उनमें हमें क्या-क्या याद करना जरूरी है। जैसे कि ये पहला एक क्वेश्चन देखते हैं, the scourge of terrorism is a grave challenge to national security. What solutions do you suggest to curb growing menace? What are the major sources of terrorist funding? ठीक है, तो सबसे पहले तो ये पूछ रहे हैं कि टेररिज्म जो है वो नेशनल सिक्योरिटी पर थ्रेट कैसे हो सकता है, पहला सवाल। दूसरा, टेररिज्म को रोकने के लिए आपके हिसाब से क्या-क्या तरीके अपनाए जा सकते हैं। और तीसरा, आखिर टेररिज्म को फंडिंग कहां से मिलती है। जैसा कि आज एक हमने आज लेक्चर में पढ़ा कि ऑर्गेनाइज्ड क्राइम जो है उनका क्या नेक्सस है टेररिस्ट फंडिंग के साथ, तो अगर हम आंसर लिखेंगे तो हम यहाँ पे ऑर्गेनाइज्ड क्राइम जरूर मेंशन करेंगे। बहुत ही सरल क्वेश्चन है, टेररिज्म वाले में डिस्कस करेंगे तो आप आसानी से इसे लिख पाएंगे। दूसरा देखते हैं, discuss the potential threats of cyber attack and security framework to prevent it. तो इसके अंदर दो चीजें पूछी गई है कि पहले तो साइबर सिक्योरिटी पर किस किस प्रकार से अटैक किए जा सकते हैं, ठीक है, कुछ Current affairs से रिलेटेड हम इसमें लिखेंगे। दूसरा, भारत में इस समय फ्रेमवर्क क्या है साइबर सिक्योरिटी का। देखिए, आपको मालूम है अगर पाकिस्तान अटैक करेगा तो आर्मी उसको हैंडल करेगी, अगर internal security है तो हमारी जो सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेज हैं वो उसको हैंडल करती हैं, कोस्ट, कोस्टल एरिया से किसी प्रकार का कोई डिस्टर्बेंस आता है तो उसको नेवी हैंडल करती है। उसी प्रकार से साइबर अटैक जो होता है उसको हैंडल करने के लिए भारत में किस प्रकार का ऑर्गेनाइजेशनल फ्रेमवर्क है, ये वो पूछा गया है। फिर देखते हैं, border management is a complex task due to difficult terrain and hostile relation with some countries. Pakistan और चाइना को इन्होंने सैंपल किया है। Elucidate the challenges and strategies for effective border management. तो हम इसके अंदर पहले पार्ट्स में इस क्वेश्चन में बता देंगे कि भी बॉर्डर मैनेजमेंट में किस प्रकार के चैलेंजेस हैं, हम भारत का बॉर्डर कितनी जगहों से कनेक्टेड है और जो अनफ्रेंडली कंट्रीज हैं, हॉस्टाइल रिलेशन है पाकिस्तान के साथ, चाइना के साथ, वो किस प्रकार की प्रॉब्लम है। And then we will also discuss कि पहले तो इसमें चैलेंजेस क्या-क्या आ रहे हैं भारत के बॉर्डर मैनेजमेंट में और कौन-कौन सी स्ट्रेटेजीज, यानी टेक्नोलॉजिकली हम ड्रोन्स यूज़ कर सकते हैं, बॉर्डर को किस प्रकार से सिक्योर कर सकते हैं, वो सारे के सारे इसके अंदर जो, अ, स्ट्रेटेजीज हैं वो will discuss that. अच्छा, illegal trans border migration pose a threat to India security. Discuss the strategies to curb this, bring out the factors such impetus to such migration. Again यहां पर बेसिकली जो मुद्दा डिस्कस किया गया है वो trans border migration, illegal migration जो कि म्यांमार से होता है या बांग्लादेश से होता है, उनके बारे में डिस्कस करें और उससे भारत की आंतरिक सुरक्षा पर किस प्रकार का खतरा पैदा होता है, राइट। सिर्फ इलीगल इमिग्रेशन नहीं डिस्कस करना है, बट इंपॉर्टेंट है कि इलीगल इमिग्रेशन से भारत की आंतरिक सुरक्षा पर खतरा किस प्रकार का है, यह डिस्कस किया जाएगा।
दो और क्वेश्चन मैं आपको बताता हूं जो कि संबंधित है साइबर वायर, साइबर वॉरफेयर। अब देखिए, सोच के देखिए कि इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट को पढ़िए कि कितनी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट कि cyber warfare is considered by some defence analyst to be a larger threat than even al Qaeda और टेररिज्म। आतंकवाद से भी बड़ा थ्रेट माना जा रहा है साइबर वॉरफेयर। अब इनसे पूछा गया है, सीधा सीधा आपसे पूछा गया कि what do you understand by cyber warfare, मतलब क्या है इस चीज का, डिफाइन करना है simple. Outline the cyber threats which India is vulnerable to and bring the state of country's preparedness to deal with the same. तो पहले तो किस किस प्रकार के साइबर वारफेयर से भारत वल्नरेबल हो सकता है, और वही जो कि पिछले क्वेश्चन में पूछा गया था कि भारत की प्रिपेयर्डनेस, भारत का कैसा ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर है साइबर वारफेयर को डील करने के लिए। काफी सरल क्वेश्चन है, जब साइबर सिक्योरिटी के बारे में हम पढ़ेंगे तो आप उस लेक्चर के बाद इसे बहुत आसानी से आंसर कर पाएंगे। Left wing extremism, left wing extremism is showing a downward trend but still affects many parts of the country. Briefly explain the government of India's approach to counter the challenges posed by left-wing extremism. अब left-wing extremism is the biggest threat to India's internal security. ये बात मनमोहन सिंह जी ने 2006 में कही थी। अब 2006 में कहने के बाद पिछले 15 सालों में जो लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म है उसके अंदर थोड़ा सा डाउनवर्ड ट्रेंड आया है, लेकिन उसके बावजूद भी पूरी तरह से इसे मिटाया नहीं गया है, अभी भी कुछ पार्ट्स हैं जिससे ये अफेक्ट हो रहा है। ऐसे में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या अप्रोच फॉलो करती है गवर्नेंस की, पॉवर्टी की, एम्प्लॉयमेंट की, इक्विटेबल ग्रोथ की, all of these points are actually mentioned in that. ये था मेरा आपके लिए आज internal security का पूरा का पूरा इंट्रोडक्शन। आपके दिल में कोई सवाल है, कोई क्वेश्चन है, तो आप इस वीडियो के कमेंट्स में जरूर लिख के पूछिएगा, मैं उसे आंसर करने की कोशिश करूंगा। आने वाले समय में जो हम अगली क्लास लेंगे उसके अंदर हम टेररिज्म के बारे में डिस्कस करेंगे and we will discuss all the details कि टेररिज्म, आतंकवाद क्या होता है, उस पर एक्सटर्नल और नॉन स्टेट एक्टर्स किस प्रकार से रोल प्ले करते हैं, किस प्रकार के टेररिज्म होते हैं, भारत में उसकी क्या क्या कैटेगराइजेशन है, खालिस्तान से संबंधित वी विल स्पेसिफिकली अंडरस्टैंड कि खालिस्तान जो मूवमेंट थी वो क्या थी, आतंकवाद के बढ़ावे के, आतंकवाद फैल किस वजह से रहा है, उसके जो मेन रीजंस, की इश्यूज रिलेटेड टू आतंकवाद, भारत की इस समय प्रिपेयर्डनेस का जो लेवल है वो कितना है, उससे संबंधित बात करेंगे और क्या क्या किया जा सकता है। याद रखिए कि आपसे जब भी कभी क्वेश्चन पूछा जाता है किसी भी एग्जाम में, they always ask for suggestion, more futuristic पूछते जरूर हैं वो कि आप और क्या सजेस्ट करते हैं और क्या किया जा सकता है। सो वी विल डिस्कस कि आतंकवाद को रोकने के लिए क्या क्या किया जा सकता है और ज्यादा, और विल अंडरस्टैंड कि टेररिज्म, इंसर्जेंसी और नक्सलिज्म, इन तीनों चीजों में आखिर डिफरेंस क्या है। कई बार सुनने में एक जैसे लगते हैं और कई बार एक दूसरे के साथ ऑल्टरनेटली यूज भी कर दिए जाते हैं, परंतु टेररिज्म, इंसर्जेंसी और नक्सलिज्म में क्या डिफरेंस होगा, ये होगा अगली क्लास में discuss. <coughs> Thank you very much students. <coughs> Again अगर आपको कोई भी किसी भी प्रकार का क्वेश्चन हो तो प्लीज इस वीडियो के कमेंट्स में जरूर पूछिएगा। I will definitely answer that and have a very nice day.